पहली बार चुनावायोग ने सारे सत्तर की सत्तर सीटों पर अपना आकड़ा जारी कर दिया आमादी पार्टी को 52 सीटे इसो चुनावायोग की तरफ से रिजानों में मिलता हुआ दिख रहा है जब कि भारती जनता पार्टी के खाते में इस वक्त 18 सीटे जाती हुए दिख रही है इन आकड़ों के मताबिक अब तक बीजेपी को 40 प्रतिशत वोट मिले हैं पिछली बार के मुकाबले 9 फिसदी के आसपास जादा और ये जो आकड़ा है आम आदनी पार्टी 52 सीटों पर और बीजेपी 18 सीटों पर आगे चलती हुए देख रही है यानि कि पहली बार चुनावायों के तरफ से 70 के 70 सभी सीटों पर आकड़ा जारी कर दिया गया हाला कि एक बार में फिर से अपने दर्शकों से कहुँगा कि आकड़ा महज रुजहान है ये नतीजे नहीं है मगर अमूमन ये देखा जाता रहा है कि शुरवात में जो आकड़े रुजहानों के शकल में साब में आते हैं ये 99 फिजदी अकसर ऐसा होता है कि वही आकड़े नतीजों के शकल में बदल जाते हैं मगर हमारे साब ने बहुत सारे राज्यों के ऐसे तस्विरे हैं जहां पर नतीजे बिलकुल ही पलट जाते हुए देखे गए है